अस्लाम अलेकुं दोस्तों, मैं समरकन से ताजकिस्तान जा रहोगा, ताजकिस्तान का एरिया है पंजकेन, यहां पे तकरीबर 1.5-2.00 लगते हैं और आपको इजिली टेक्सी या प्राइवेट टेक्सी या कार मिल जाती है, जो के आपको वहां पे बार्डर पे ले जाती है, वहां पे साइट सींग भी करवा देते हैं उसके थोड़े से पैसे ज्यादा होते हैं अगर आप सिरफ इन आउट के लिए जाना चाते हैं तो फिर आप जो है तक्रीबान चार्लीस डालर 50 डालर लेते हैं और यह आपको ले भी जाएंगे और वापीश भी लेंगे वहां पर थोड़ा बेट भी कर लेंगे और बाकी मैं आपको साथ अपडेट देता रहूंगा मेरे साथ कि यह जाइवर है हसन ठीक है यह गाड़ी है यह गाड़ी इसी की है तो यह वही अगेन के लेंग्विज का काफी मसला इंगलिश स्पीकिंग नहीं है बट लोग बहुत अच्छे हैं कोपरेटिव लोग हैं टूरिस को वेलकम करते हैं अच्छे लोग हैं और आज मौसम बहुत जबरदस है यहां पर समरकंद में बारिश हो गया काफी सुबह से बारिश में अच्छी तरह से गाइड दर दे हैं बहुत अच्छे बंदे हैं तो मैं ताजकासन पहुंचने माला हूं यह आप दिखाता हूं और यह पिछे देख सकते हैं यहां से ताजकेस्टन 22 किलो मेटर है तो बहुत अबढरस एरिया बहुत तinh Key additional के वारिश हो रही है यह यहां से 22 किलो तो यह देख सकते हैं साथ में सारी फस्रें वगरा इनकी लगी हुई है गाड़ी में ड्राइगर साथ मेरा अपडेट कर रहे हैं उन्होंने कहा कि आप वीडियो बनाएं को जिए बताएं यहां से इतना सफर है वो बाकी आपको मजीद अपडेट में सासा देते हैं यह दोसो ताजकिस्तान के हम करीब करीब इस्रेंग पहुंच चुके हैं वायक वारिश हलकी हो रही है मौसम बहुत मज़ेदार है सर्दी भी है हलकी सी यह कोई बॉर्डर के नजदीग यह चोटा सा कोई सिटी है वहां पे हम पहुंच गए है यह जोड तिपाका एरिया है तो गयर इस ताजकिस्तान के बॉर्डर पे यह समरकन से तक्रीबन एग घंटे में तक्रीबन मैं पहुंच गया यह आपे लोकल भी कापी हैं और यह लोकल टूरिस्ट हैं जो के यहां पे घूमने के लिए आते हैं या जाते हैं दूसी साइड पे देख सकते हैं टैक्सी वगरा लो तक्रीबन एक गंटे में पहुंच गही हैं यह ऑच्छे लोग है यह वह लोगा यही वेलकम बहुत छे तरीके से कि है तो मुझे सारे कहरते हैं महमान महमान तो वाकी अभी है के हमारी ताजकिस्तान की भी स्टैम्प लग गई है ट्रेमलिस्टी के लिए अची कंट्री है तो जो भी लोग दुबई से आएं वो ताजकिस्तान का साथ विज़ा लेकर आएं और अपने एक टिकेट में आप दो आप यहां से आपको इनी की फूड जो है मिल जाएगी बाकि इतनी बड़ी मिह हैं यहां से खाना वगएरा मिल रता है और मैंने कहाई पानी नहीं मिलेगा पानी हम आपको पिला देंगे उती है चूटा सा एक के अप्र टाइम पदावता है तो दोस्तों मैंने ताजकिस्त एंटर होके टाजकिस्तान की स्टैम्ट गढ़ाकर और मैं दुबारा फिर उद्विक सान आगह हूं अ अगर जो वी लोग दुबई से आरहे हैं तो वो उद्विक सानके साथ-सान का भी वीजा लेकर आए तो बेतर है एक टीकिट में दो कंट्री इजिली आप एक्स्प्लोर कर सकते हैं मैं आगे सिटी में नहीं गया क्योंकि मेरे बास थोड़ा टाइम कम था तो मैंने वापिस जाना था तो बाकी आगे आप सिटी बहुत ज्यादा फेमस प्लेसी हैं यहां पर भी विजिट के लिए टूरिजम के लिए अच्छी कंट्री है आप उस्बिक सान से ताजकिसान बाइरोड जो है ट्रिप बहुत मज़िदा ट्रिप है अच्छा एरिया हुआ कर दो हुआ हैं तो तो मैं बाइट है एह ताजकिसान झालदेट के उझेए में जच्छा पर झाल बहुति के लिए ऊवग। जो धूद्डमान से उथ उसबिकसान के लिए रूगे यहां पे какой-पिछ खाने के लिए रूगे यहां पे कुछ खने के लीए है यहां पर चोटी सी नि कनेफित हैं, यहां था हमार्किट में रूगे हैं ययाँ प ereEM कångने हैं कूछ फूल भी अस्टों करें है कुछ लोकल फूली सेहल कर हैं मीइड यह यहां पे मीड जोizable टाहते हैं यह होते हैं यह देखे यह थे अप्ण यह चूंबा का लेम लेम तानी हैं करते हैं यह जूंप ही यह फूर्स होगे रहे हैं और मूल यह है जी तो दोस्तों मैं ताजिकिस्तान से वापिस समर्कन फोन चुता हूं बहुत अच्छा टिपरा बहुत मज़ा आया दो कंट्रीज भी विजिट हो गए है और अभी मैं रेस्ट करूंगा अपने होटल में और मजीद अप्लेट लिया में फाफ देगे तैंक यू